Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. RSMSSB की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। काफ़ी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है because in total vacancy है 10,157। यस, आप सही सुन रहे हो, Permanent जॉब आपका होने वाला है, ऑल इंडिया एलिजिबल है। तो कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्या होने वाली है सिलेक्शन क्राइटेरिया, क्या होगा सैलरी, सभी के बारे में बात करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, दो वैकेंसी निकली है, बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर और दूसरी है senior computer instructor. Basic computer instructor में अनरिजर्व्ड वालों के लिए 8974 vacancy है, रिजर्वेशन वालों के लिए 888 vacancy है, तो इन टोटल 9862 vacancy बन जाती है। सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए अनरिजर्व्ड वालों के लिए 282 है, रिजर्व्ड वालों के लिए 13 है, तो टोटल यहां पर 295 vacancy बन जाती है। तो टोटल आप यहां पर देख सकते हो। तो अब यहां पर बात करते हैं कि कब से एप्लीकेशन डेट स्टार्ट हो रहा है। वैसे तो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, स्टार्ट हो रहा है 8 फरवरी से, तो अभी काफी टाइम है, मैं आपको लिंक्स दे दूंगा, जैसे ही एक बार नोटिफिकेशन आउट हो जाती है इस चैनल पर बता दूंगा, तो ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। दूसरी बात, यहां पर एंड कब होगा, नाइन्थ मार्च को ये एंड हो जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म। एग्जाम डेट कब है, मई या जून में, वो बताएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो यहां पर एज लिमिट है 18 टू 40 इयर्स और आपका Permanent जॉब होने वाला है, जो काफी बढ़िया बात है। अब अगर यहां पर बात करें एप्लीकेशन फीस की, तो general and Rajasthan CL, OBC, M MBC candidates के लिए 450 है और Rajasthan NCL, OBC, MBC या ईडब्ल्यूएस तो स्पेसिफिक रिजर्वेशन उनके लिए है 350 है। और अगर PWD, SC, ST, family income less than 2.5 LPA है तो उनके लिए 250 एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। ओके, अब यहां पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए एम ई एम टेक होना चाहिए इन कंप्यूटर साइंस या फिर IT या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन। अगर वो नहीं है तो फिर एमएससी होना चाहिए इन कंप्यूटर साइंस या IT. अगर वो नहीं है तो मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन होना चाहिए, बी लेवल या सी लेवल और एनी इक्विवेलेंट और higher qualification recognise by the government. तो सीनियर के लिए ये है। जूनियर के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हो बैचलर्स इन इंजीनियरिंग यानी बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास computer science, IT, E C E, double E, triple E या फिर electronics and, uh, instrumentation and control या फिर टेलीकम्युनिकेशन एंड इंस्ट्रूमेंटेशन की डिग्री है तब आप एलिजिबल हो। और अगर वो नहीं है तो बीएससी होना चाहिए, अगर वो नहीं है तो बैचलर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन होना चाहिए और एल्स the equivalent degree वो भी चल जाएगा। तो ये था एक कंप्लीट अपडेट। uh, उसके साथ साथ बताना चाहता हूँ यहाँ पर रिटन टेस्ट के माध्यम से सिलेक्शन होगा, तो इसलिए आपको यहाँ पर दो पेपर लिखना पड़ेगा। पेपर वन में आपका जनरल एबिलिटी वाला पार्ट है, 100 क्वेश्चन आएगा, इस प्रकार से बटा हुआ है, 100 मार्क्स टू आवर की यहाँ पर एग्जाम होगी और नेगेटिव मार्किंग है। दूसरा यहाँ पर है pedagogy, mental ability and professional subject. यहाँ पर भी 100 क्वेश्चन 100 मार्क टू, टू आवर्स का एग्जाम है। सो टोटल 4 आवर्स का एग्जाम होगा। सिलेबस क्या है इसके लिए पीडीएफ के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जा करके देख सकते हो। So thank you everyone for watching this video. हाँ, बट एक बच्चा कहेगा सर जी सैलरी क्या है, तो यहाँ पर सैलरी के बारे में बात कर दें तो यहाँ पर सैलरी थोड़ी सी कम है। बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए 18,500 per month, senior computer instructor के लिए 23,700 per month, senior computer instructor जब आप प्रमोट हो जाते हो, अच्छा काम करते हो तो 33,800 पर मंथ, तो काफ़ी अच्छी सैलरी है। तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ क्लियर हो गई है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And that's it for today. All India apply कर सकते हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जरूर से इस, इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई करना। Up till then take care, bye bye for now, see ya.